आगरा के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें। सी न्यूज चैनल के यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
अफ्रीकी महाद्वीप के कई देशों में कोविड 19 के घातक वेरिएंट ओमिक्रॉन के मिलने से केंद्र सरकार ने देश भर में हाई अलर्ट जारी कर दिया है। शहर के वरिष्ठ जनरल फिजिशियन एवं सेल्सा के अध्यक्ष डॉक्टर सुनील शर्मा ने शहर के लोगों से कोविड अनुरूप व्यवहार को अपने जीवन में अपनाने के साथ मास्क लगाने की अपील की है।
कोविड का जो नया वेरिएंट है ओमिक्रॉन, डब्ल्यू एच ओ ने जिसको नाम दिया है, इसमें सबसे बड़ी समस्या हम लोग के सामने है कि इसके वेरिएंट्स बहुत हैं। इसकी स्पाइक प्रोटीन्स में जहाँ भी वेरिएशन होता है तो नए वेरिएंट बना देता है और जितने इसके 10-12 वेरिएंट हैं तो उसमें वैक्सीनेशन में हम लोगों को प्रॉब्लम आ रही है। वैक्सीन हमारी इतनी ज़्यादा इफेक्टिव नहीं हो पा रही इस वेरिएंट के अगेंस्ट। फिर भी जनता को भय और भय का माहौल बनाने की ज़रूरत नहीं है, प्रिकॉशंस लेने की ज़रूरत है। इसमें दो बिंदु पे हमें कार्य करना चाहिए। पहला है प्रिकॉशन, जो कि जनता ही का कर सकती है। इसमें भारत सरकार या शासन प्रशासन का कोई काम नहीं है। जनता को पहली लहर और दूसरी लहर की भयानकता को हमेशा याद करना चाहिए और ये प्रयास करना चाहिए कि तीसरी लहर हमारे शहर में, हमारे प्रदेश में, हमारे देश में नहीं आनी चाहिए, जिसमें कि 80% कार्य जनता का है। सिर्फ छोटे तीन कार्य करने, मास्क पहन के रखिए, सेल्फ डिस्टेंसिंग छः फुट की दूरी बना के चलिए और नित्य प्रति अपने हाथों को दो-दो घंटे पे धो के रखिए। इसमें हमारे एन जी ओज, हमारे सामाजिक, हमारे समाज के लोगों की भी जिम्मेदारी है। उसमें डॉक्टर ना कहें, समाज में ही अगर कोई भी व्यक्ति बिना मास्क पहने घूम रहा है तो दूसरे व्यक्तियों की जिम्मेदारी बनती है कि उसको टोकें और झगड़ा न करें, समझाएं। उसके साथ साथ शासन की भी थोड़ी सी जिम्मेदारी है, क्योंकि ये भी कहा जाता है कि भय बिन प्रीत होती नहीं है। शासन को थोड़ी सख्ती करनी पड़ेगी। लहर का इंतजार न करके लहर के समय जो प्रिकॉशन लिए गए थे या जो, जो भी कायदे कानून बने थे वो हमें अभी से लागू कर देने चाहिए।